सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका GURUJI WORLD exam study platform में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं नदियों के किनारे बसे कुछ प्रमुख नगरों और शहरों के बारे में, जिनसे अक्सर आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न लिए गए हैं जो कि आपके एग्जाम में आ सकते हैं। लेते हैं दोस्तों पहला प्रश्न अपने स्क्रीन पर। पहला प्रश्न है, गंगा नदी के किनारे बसा सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो दोस्तों बात करें गंगा नदी के किनारे बसे सबसे बड़े शहर की, तो कानपुर शहर जो है ये आपका गंगा नदी के किनारे बसा सबसे बड़ा शहर है। तो दोस्तों यहाँ पर आपका डी आंसर राइट हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों बात करें गंगा नदी के किनारे बसे प्रमुख शहरों की, तो उत्तराखंड में आपका टिहरी, देवप्रयाग, ऋषिकेश, हरिद्वार ये सभी आपके गंगा नदी के किनारे बसे हुए हैं। उत्तर प्रदेश की बात करें तो बिजनौर, कन्नौज, कानपुर, इलाहाबाद, मिर्जापुर, बनारस, गाजीपुर और बलिया ये भी आपके गंगा नदी के किनारे बसे हुए हैं। वहीं बिहार की बात करें दोस्तों तो पटना, मुंगेर और भागलपुर आपके गंगा नदी के किनारे बसे प्रमुख शहर हैं। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों अगला प्रश्न क्या है, आंध्र प्रदेश की राजधानी हैदराबाद किस नदी के किनारे पर स्थित है? दोस्तों बात करें आंध्र प्रदेश की राजधानी हैदराबाद की, तो ये बसा हुआ है दोस्तों मूसी नदी के किनारे। बी आंसर आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, सूरत किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों बात करें सूरत की, तो ये आपका गुजरात का एक शहर है और ये बसा हुआ है आपका ताप्ती नदी के तट पर। सूरत दोस्तों प्रसिद्ध है अपने कपड़ों के लिए, कपड़ों के व्यापार के लिए, साथ ही साथ डायमंड की कटिंग के लिए ये प्रसिद्ध है। इसी कारण सूरत को सिल्क सिटी या डायमंड सिटी भी कहा जाता है। और ताप्ती नदी जो है ये सूरत के मध्य से होकर गुजरती है। नेक्स्ट है देखिए दोस्तों, स्टील सिटी के नाम से विख्यात राउरकेला किस नदी पर बसा हुआ है? दोस्तों बात करें राउरकेला की, तो ये उड़ीसा का एक प्रमुख नगर है और इसको स्टील सिटी के नाम से जाना जाता है। ये बसा हुआ है ब्राह्मणी नदी के तट पर। बी आंसर दोस्तों यहाँ पर सही हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको किसी का भी आंसर आ रहा है किसी भी प्रश्न का, तो आप कमेंट में आंसर कर सकते हैं। नेक्स्ट देखेंगे, कावेरी नदी के तट पर कौन सा शहर बसा हुआ है? दोस्तों बात करें कावेरी नदी के तट पर, तो तमिलनाडु का शहर तिरुचिरापल्ली जो है ये आपका कावेरी नदी के तट पर बसा हुआ है। ए आंसर आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों अगला प्रश्न क्या है, नासिक किस नदी पर बसा शहर है? नासिक की बात करें दोस्तों तो नासिक महाराष्ट्र का एक प्रमुख शहर है और ये बसा हुआ है गोदावरी नदी पर। गोदावरी नदी पर आपका नासिक शहर बसा हुआ है। कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है दोस्तों ये।
इसके अलावा बात करें दोस्तों गोदावरी नदी पर कौन कौन से शहर बसे हुए हैं। आंध्र प्रदेश में राजमुंदरी शहर, कोव्वूर और नरसापुरम के शहर और तलपुड़ी गांव गोदावरी नदी के तट पर बसे हुए हैं। तो दोस्तों ये कुछ प्रमुख नगर थे जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है साबरमती नदी के किनारे बसा शहर है। साबरमती की बात करें दोस्तों तो गुजरात में ये नदी बहती है और इसके किनारे आपका अहमदाबाद शहर बसा हुआ है। अहमदाबाद आपका साबरमती नदी के किनारे बसा एक शहर है। इसके अलावा दोस्तों साबरमती गुजरात की एक प्रमुख नदी है। इसके तट पर अहमदाबाद और गांधीनगर जैसे प्रमुख नगर बसे हुए हैं। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है निम्न में से कौन सा शहर गोमती नदी के किनारे नहीं स्थित है? यहाँ पर दोस्तों नहीं की बात की जा रही है, गोमती नदी के किनारे कौन सा शहर नहीं है। तो दोस्तों बात करें यहाँ पर चित्रकूट की, तो चित्रकूट आपका गोमती नदी के किनारे नहीं है। ए आंसर सही हो जाएगा। बाकी तीन जो दिए हुए हैं लखनऊ, जौनपुर और सीतापुर, ये आपके गोमती नदी के किनारे बसे हुए हैं। वहीं दोस्तों बात करें चित्रकूट की, तो चित्रकूट आपका मंदाकिनी नदी के किनारे बसा हुआ है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, अगला प्रश्न है गोवा की राजधानी पणजी किस नदी पर बसा है? तो दोस्तों पणजी जो कि गोवा की राजधानी है, ये किस नदी के किनारे बसा हुआ है? सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा मांडवी। पणजी जो है ये मांडवी नदी के किनारे बसा हुआ है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर किस नदी पर बसा है? श्रीनगर की बात करें दोस्तों तो ये बसा हुआ है आपका झेलम नदी से। झेलम नदी दोस्तों निकलती है पीर पंजाल रेंज से, जिस पर बसा हुआ है आपका श्रीनगर। तो दोस्तों बी आंसर आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न लेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा शहर यमुना नदी पर स्थित है? यमुना नदी की बात करें दोस्तों तो यमुना नदी पर आपका दिल्ली और आगरा शहर स्थित है। तो यहाँ पर आपका डी आंसर सही हो जाएगा, बी और सी दोनों। दिल्ली और आगरा शहर आपका यमुना नदी पर स्थित है। कानपुर नगर की बात करें तो ये आपका गंगा नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न भी काफी महत्वपूर्ण है। बरेली शहर किस नदी के किनारे बसा है? बरेली शहर की बात करें दोस्तों तो ये उत्तर प्रदेश का एक शहर है और ये बसा हुआ है रामगंगा नदी पर। डी आंसर राइट होगा यहाँ पे, बरेली शहर आपका रामगंगा नदी पर बसा हुआ है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, निम्न में से अलकनंदा नदी के किनारे कौन सा शहर बसा है? बात करें अलकनंदा नदी की दोस्तों तो अलकनंदा नदी के किनारे आपका बद्रीनाथ शहर बसा हुआ है, जो कि आपका उत्तराखंड में स्थित है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है मध्य प्रदेश का ग्वालियर शहर किस नदी के किनारे बसा है? तो दोस्तों ग्वालियर जो कि मध्य प्रदेश का एक शहर है, ये बसा हुआ है चंबल नदी के तट पर। ए आंसर आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, आगरा किस नदी के किनारे बसा है? आगरा की बात करें तो दोस्तों ये उत्तर प्रदेश का एक शहर है और ये बसा हुआ है आपका यमुना नदी पर। यमुना नदी के किनारे आपका आगरा शहर बसा हुआ है। वहीं दोस्तों आगरा के अलावा मथुरा शहर भी यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है। अगर प्रश्न में आपसे मथुरा की बात करें तो वो भी आपका यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, झारखंड की राजधानी रांची किस नदी के किनारे बसा है? दोस्तों रांची जो कि झारखंड की राजधानी है, ये बसा हुआ है दोस्तों स्वर्ण रेखा नदी के किनारे। सी आंसर आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, अगला प्रश्न क्या है, बिहार की राजधानी पटना किस नदी के किनारे बसा है? तो पटना की बात करें दोस्तों तो ये बिहार की राजधानी है और ये बसा हुआ है दोस्तों गंगा नदी के किनारे। बी आंसर आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, अगला प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तमिलनाडु राज्य का मदुरै शहर किस नदी के किनारे स्थित है? तो दोस्तों मदुरै जो कि आपका तमिलनाडु का एक प्रसिद्ध शहर है, ये बसा हुआ है दोस्तों वैगई नदी के तट पर। वैगई नदी के तट पर आपका मदुरै शहर बसा हुआ है। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, अगला प्रश्न क्या है, निम्न में से क्षिप्रा नदी के किनारे कौन सा शहर बसा है? तो दोस्तों बात करें क्षिप्रा नदी की तो उज्जैन शहर जो है ये आपका क्षिप्रा नदी के किनारे बसा एक शहर है। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, अगला प्रश्न है, निम्न में से नर्मदा नदी के किनारे कौन सा शहर बसा है? तो दोस्तों नर्मदा नदी के किनारे बात करें तो इसके किनारे बसा हुआ है आपका जबलपुर शहर। जबलपुर शहर आपका नर्मदा नदी के किनारे बसा हुआ है। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर गोरखपुर स्थित है? तो दोस्तों गोरखपुर जो कि आपका उत्तर प्रदेश का एक प्रमुख शहर है, ये बसा हुआ है राप्ती नदी के तट पर। सी आंसर आपका यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, अगला प्रश्न क्या है, निम्न में से ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे कौन सा शहर बसा है? ब्रह्मपुत्र नदी की बात करें दोस्तों तो ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे आपका असम का शहर डिब्रूगढ़ बसा हुआ है। बी आंसर आपका यहाँ पे सही होगा। असम में स्थित डिब्रूगढ़ नाम का शहर ये आपका ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे बसा है। इसके अलावा दोस्तों तेजपुर गुवाहाटी भी ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे बसे हुए हैं। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, उड़ीसा राज्य का कटक शहर किस नदी के किनारे बसा है? तो दोस्तों कटक शहर जो कि उड़ीसा राज्य का एक प्रमुख शहर है, ये किस नदी के किनारे बसा हुआ है? सही आंसर दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा महानदी। महानदी के किनारे कटक शहर बसा हुआ है। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, अगला प्रश्न क्या है, अयोध्या शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो दोस्तों अयोध्या शहर की बात करें तो ये रामनगरी के नाम से जाना जाता है। ये किस नदी के किनारे बसा हुआ है? सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा सरयू। सरयू नदी के किनारे आपका अयोध्या शहर बसा हुआ है।
नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, अगला प्रश्न है, कोलकाता शहर किस नदी के किनारे बसा है? दोस्तों, कोलकाता शहर की बात करें तो पश्चिम बंगाल का ये एक प्रमुख शहर है जो कि बसा हुआ है हुगली नदी के किनारे। सी आंसर आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, कोटा शहर किस नदी के किनारे बसा है? दोस्तों, कोटा आपका राजस्थान का एक शहर है जो कि बसा हुआ है चंबल नदी के किनारे। चंबल नदी के किनारे आपका कोटा शहर बसा हुआ है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, जमशेदपुर शहर किस नदी के किनारे बसा है? तो दोस्तों, जमशेदपुर जो कि आपका झारखंड का एक प्रमुख शहर है, ये बसा हुआ है स्वर्ण रेखा नदी के किनारे। बी आंसर आपका यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, अगला प्रश्न क्या है, विजयवाड़ा शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? विजयवाड़ा शहर दोस्तों आंध्र प्रदेश का एक प्रमुख शहर है और ये बसा हुआ है दोस्तों कृष्णा नदी के किनारे। कृष्णा नदी के किनारे आपका विजयवाड़ा शहर बसा हुआ है, तो डी आंसर आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न लेंगे दोस्तों, अगला प्रश्न है, श्रीरंगपट्टनम शहर किस नदी के किनारे बसा है? श्रीरंगपट्टनम शहर की बात करें दोस्तों तो ये आपका कर्नाटक का एक शहर है और ये बसा हुआ है कावेरी नदी के किनारे। तो दोस्तों यहाँ पर आपका ए आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न क्या है, काफी महत्वपूर्ण है। गंगा और यमुना नदी के संगम पर कौन सा शहर बसा हुआ है? बात करें गंगा और यमुना नदी के संगम पर तो दोस्तों इलाहाबाद शहर जो है ये आपका गंगा यमुना, साथ ही साथ कहा जाता है गंगा यमुना और गुप्त सरस्वती के संगम पर ये शहर बसा हुआ है। तो दोस्तों इलाहाबाद आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, आई होप आपको पसंद आया होगा। इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank.